नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। आप सभी जानते हैं कि हम एक से लेकर नौ mulank तक की डिवाइन गाइडेंस लेते हैं, कार्ड की रीडिंग करते हैं और जानते हैं अपने बारे में बहुत सारी बातें कि आज के दिन को हमें किस प्रकार से गुजारना है, किन बातों को करना अवॉइड करना है। तो कौन सी होगी आपकी रीडिंग, एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 27 यानी कि 27, तो 2 और 7 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आता है नंबर 9, तो 9 होगा आपका mulank. और आज की तारीख है 18 फरवरी 2024। आज की तारीख 18 यानी 1 और 8 को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 9। 9 है आज की तारीख का mulank जिसके स्वामी हैं मंगल। तो क्या आज इम्पैक्ट होगा? आज 1 से लेकर 9 mulank तक के जातकों पर आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे। लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, वो भी क्रिस्टल्स के बारे में। आप तो जानते हैं कि प्राचीन समय से हमारे जो ऋषि मुनि थे या हम जो गृहस्थ लोग हैं, समय समय पर किन्हीं एस्ट्रोलॉजर के द्वारा गाइड करने पर, किन्हीं रीडर्स के द्वारा गाइड करने पर हम रेमेडी के तौर पर कुछ नगों का और पत्थरों का उपयोग करते हैं। अब यहाँ हम केवल नगों की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ बात कर रहे हैं उन स्टोन्स की जो वास्तविकता में जो फॉर्मेशन है उनकी, वो ना केवल सॉलिड होती है, ना केवल लिक्विड होती है, बल्कि वो एक खनिज यानी कि मिनरल्स और लवण जो होते हैं उनका एक प्रकार का मिश्रण होता है। और ये कई कई हजार वर्षों तक जो है धरती के नीचे फॉर्मेट हो रहे होते हैं और उसके बाद जो है उनका एक प्रारूप समक्ष आता है। तो आप यहाँ पर जो मेरी टेबल पे देख रहे हैं, यहाँ पर क्वार्ट्ज क्रिस्टल है, एमेथिस्ट है, पायराइट है, तो ये सब जो क्रिस्टल्स हैं इनका फॉर्मेशन नेचुरल तौर पर धरती के भीतर होता है और इनकी अपनी विशेषता होती है। अब इनकी विशेषता क्या है कि एक उदाहरण के तौर पे मैं यहाँ बात करती हूँ इस क्रिस्टल की, जो कि एकदम रॉ फॉर्मेशन में है और इसे कहा जाता है क्वार्ट्ज, जिसे हम हिंदी में कहते हैं स्फटिक। क्या आप जानते हैं कि हमारे पूरे विश्व में जितनी भी रिसर्चेज होती हैं, जितने भी खोज होते हैं, वास्तविकता में अगर देखा जाए तो घड़ी के अंदर और मोबाइल फ़ोन के अंदर इसी क्रिस्टल का उपयोग किया जाता है, जिसे हम क्वार्ट्ज कहते हैं, और इसके बिना घड़ी और मोबाइल काम ही नहीं करते हैं। तो आप समझ जाइए कि कितनी ज़्यादा वाइब्रेशंस इसकी हाई होती है, ये इतना स्ट्रॉन्ग फ्रीक्वेंसी के ऊपर काम करता है और जो यूनिवर्सल जो रेज हैं उनको अपने साथ कनेक्ट करता है। ये इतने पावरफुल स्टोन्स होते हैं कि अगर आप इनके अंदर किसी तरह की कोई मैनिफेस्टेशन डालते हैं या अपनी प्रोटेक्शन डालते हैं या किसी भी प्रकार की बैलेंसिंग की अगर आपने ऊर्जा इनके अंदर डालते हैं तो वही कई गुना बढ़ती है, कई कई गुना जो है वो फॉर्मेशन में बढ़ती है और वो चीज़ जो है मैनिफेस्टेशन जो है वो जल्दी हासिल होती है।
ठीक उसी प्रकार से अगर किसी व्यक्ति को खुद की सुरक्षा करनी है, कवच करना है, तो अंगूठी के माध्यम से, लॉकेट के माध्यम से इन्हें धारण किया जाता है। आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ के ऋषि मुनि जो हैं वो हमेशा स्फटिक की माला गले में धारण करते हैं। जो भी व्यक्ति इस विषय का थोड़ा बहुत भी जानकार होगा, ये वास्तव में एक बहुत बड़ा विज्ञान है। इसे कृपया अंधविश्वास से न जोड़ा जाए, क्योंकि बहुत बड़े-बड़े वैज्ञानिकों ने इन सभी चीज़ों को प्रूव किया है। अगर हम महान वैज्ञानिक टेस्ला की बात करें तो उन्होंने तो साफ कहा है कि जो पूरा ब्रह्मांड है वो एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशंस के रूप में ही काम करता है। तो कोई भी चीज़ जो है वो सॉलिड फॉर्म में नहीं है। आप किसी भी चीज़ को अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी मानसिक क्षमता, अपने थॉट प्रोसेस के अनुसार उसमें बदलाव रखने की क्षमता हम रखते हैं। एक उदाहरण के तौर पर अगर किसी प्रकार से व्यक्ति का नेचर ठीक नहीं है या किसी व्यक्ति की ज़िंदगी में किसी प्रकार की रुकावट, बाधा, परेशानी है, तो यदि वो एफर्ट करे, अपने थॉट प्रोसेस को पॉजिटिव रखे, अपने ऊपर निरंतर वर्क करे, तो कहीं ना कहीं विद इन 21 टू 41 डेज एक बिग डिफरेंस जिंदगी में आता ही आता है। और इसी फॉर्मेशन पे हम काम करते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम आज शुरुआत करते हैं और जानते हैं mulank एक के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 18 फरवरी 2024 के लिए। और mulank एक के लिए हमें आज गाइड किया जा रहा है हाई प्रीस्टेस का कार्ड है। क्लियर कट कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो किसी पद का है, प्रतिष्ठा का है, मान सम्मान का है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप ऐसा कोई कार्य करेंगे जिससे कि आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी, प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। जो भी आप कार्य करेंगे वो लोगों को पसंद आएगा, लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे। कुल मिला के समाज में मान सम्मान आज आपका बढ़ने वाला है। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि कोई महत्वपूर्ण पद या जिम्मेदारी भरा पद जो है वो आपको मिल सकता है। आपको अपने प्रोफेशनल लाइफ में भी लीडरशिप मिल सकती है। तो बहुत ही अच्छा आज का दिन है, इसे चेरिश करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank दो के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज यानी कि 18 फरवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और mulank दो के लिए हमें कहा जा रहा है स्पिरिट फॉक्स का कार्ड है। कहा जा रहा है समय के अंदर बदलाव आ रहा है, आपका टाइम चेंज हो रहा है, आप धीरे धीरे ग्रो कर रहे हो, कुछ चैलेंजेस भी आपके समक्ष आ सकते हैं। तो जब हम ग्रो करते हैं तो कई प्रकार के चैलेंजेस हमारे सामने आते हैं। ऐसे में हमारी ग्रोथ वास्तविकता में एक किसी ताज को हासिल करना ग्रोथ नहीं है, बल्कि किसी भी प्रकार के चैलेंजेस को हंसते खेलते ओवरकम करना ही वास्तविकता में सक्सेस है। तो आपको आज क्लियर कहा जा रहा है कि आपके अंदर काफ़ी सारा टैलेंट है, जिस टैलेंट को आप अभी तक, क्योंकि जिस पैटर्न पे आप चले आ रहे हो उस पैटर्न को आप एक ही ढर्रा चल रहा है तो आप उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हो कि how talented you are. तो आज का जो दिन है वो ऐसा कोई चैलेंज, ऐसी कोई रुकावट आपके समक्ष लेकर आएगा जहां पर आपको अपना ट्रू सेल्फ, आपको अपना जो ट्रू टैलेंट है उसको पता करने में आपको आज सहायता मिलेगी और उसी के माध्यम से आप हर चीज़ को ईजीली ओवरकम कर पाएंगे।
आइए जानते हैं mulank तीन के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज यानी 18 फरवरी 2024 के लिए। और mulank तीन के लिए हमें कहा जा रहा है, एल्डर का कार्ड है, क्लियर कहा जा रहा है कि जो भी अभी तक पैटर्न्स पे आप काम कर रहे थे, जिस भी तरह की आपकी काम करने का एक तरीका था, उसको थोड़ा सा बदलने की आज आपको ज़रूरत है। उससे थोड़ा बियॉन्ड जाने की ज़रूरत है, अपने थॉट प्रोसेस के अंदर एक पॉजिटिव चेंज लाने की ज़रूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो सफलता आप चाहते हैं वो पुराने ढर्रे पर चल के तो नहीं मिल सकती है। So you have to work on yourself. आज के दिन खुद पर ध्यान दीजिए, खुद पर फोकस कीजिए, अपने आप को बेहतर कैसे बना सकते हैं उसके ऊपर कार्य कीजिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank चार के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं 18 फरवरी 2024 के लिए। और mulank चार के लिए हमें कहा जा रहा है, ब्रोकन एरो का कार्ड है, कहा जा रहा है सुख शांति बनाए रखें। आज के दिन की ऊर्जा बहुत अच्छी है, बहुत हैवी एनर्जी है, हाई एनर्जी है, लेकिन ऐसे में बहुत मुश्किल होता है इसी ऊर्जा को संभालना भी। तो आपको कहा जा रहा है बहुत हाई फ्रीक्वेंसी में रहेंगे तो अपने एंगर पर कंट्रोल रखें, अपने ईगो पर कंट्रोल रखें। अगर आपने ईगो पर कंट्रोल नहीं रखा तो यही एनर्जी जो है वो नेगेटिव डायरेक्शन में जा सकती है, कलह करा सकती है, वाद विवाद करा सकती है। लेकिन अगर आपने इस ऊर्जा को संतुलित रखा तो काफ़ी कुछ बेटर आप कर पाएंगे। तो आज के दिन जो आपका फोकस है वो होना चाहिए किस पर? अपनी अंतरात्मा, अपनी मानसिक भावनात्मक शांति पर। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank पाँच के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं 18 फरवरी 2024 के लिए। और mulank पाँच के लिए हमको कहा जा रहा है, अर्थ गार्डियन का कार्ड है, क्लियर कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो अपनी सेहत का ख्याल आपको रखना ज़रूरी है। ऐसी भी दौड़ भाग ना करें कि अपनी सेहत को नज़रअंदाज करें। स्पेशली कहा जा रहा है कि ग्राउंडिंग एक्सरसाइज करें, ग्राउंडिंग करें। ग्राउंडिंग का अर्थ होता है कि आपको नंगे पैर थोड़ा समय धरती के साथ कनेक्ट होना है। ज़मीन पर चले नंगे पैर, आप घास पर चल सकते हैं, मिट्टी पर चल सकते हैं। कुल मिला के आपको आज मदर अर्थ के साथ कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी जो ऊर्जाएं हैं वो बैलेंस में नहीं आ रही हैं। आपका जो आभा मंडल है, आपका जो ऑरा है, उसमें किसी तरह के ब्लॉकेज नज़र आ रहे हैं। तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और ग्राउंडिंग करें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट, कोई भी ऐसा कमिटमेंट ना करें जिसे कि पूरा ना कर सकें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank छः के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज यानी कि 18 फरवरी 2024 को आज क्या गाइड कर रहे हैं। और mulank छः के लिए हमको कहा जा रहा है, शील्ड मेडन का कार्ड है, कहा जा रहा है बिना सोचे समझे किसी भी कार्य में आगे नहीं बढ़ना है, हड़बड़ी बिल्कुल नहीं दिखानी है, बल्कि बहुत शांत भाव से प्रॉपर प्लानिंग के साथ एक एक स्टेप को ऑन पेपर उतारने के बाद ही आगे बढ़ना है।
अगर कोई व्यक्ति किसी कार्य में आपसे जल्दबाजी करने को कहता है, कोई टीम मेंबर आपसे कहता है जल्दी जल्दी इस कार्य को पूर्ण कीजिए, तो समझ जाइए कि किसी भी प्रकार की यहाँ पर संभावना है काम के गड़बड़ होने की। तो करना क्या है, अपने चित्त को आप शांत रखें, प्रॉपर प्लानिंग पर काम करें। जो भी व्यक्ति आपसे कार्य करने के लिए कह रहे हैं, अगर आप बिजनेस में हैं या आप विद्यार्थी हैं तो अपनी नोट्स को तैयार करें, आप अपनी जो है बैलेंस शीट को प्रॉपर तैयार करें, आप अपनी जो प्लानिंग है, प्रोजेक्ट का जो रिपोर्ट है, प्रोजेक्ट फाइल है, उसे प्रॉपर तैयार करें। इसमें किसी प्रकार की लापरवाही नहीं आनी चाहिए। On papers mean on paper, हर कार्य को पूरे पेपर्स के साथ, प्रूफ के साथ आपको आज करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 7 के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज यानी 18 फरवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और mulank 7 के लिए हमें कहा जा रहा है, देखिए फिर से कार्ड रिपीट हुआ है, शील्ड मेडन का कार्ड है। mulank 7 के जातकों से कहा जा रहा है कि आज जो है आपको अपनी सेल्फ इमेज, सेल्फ प्रेस्टीज पर थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। कहीं ना कहीं कोई भी आपका किया गया ऐसा कार्य या फिर आपके जो आलोचक हैं या आपके जो शत्रु हैं वो आपके कार्य को बिगाड़ने के लिए आपकी छवि खराब, खराब करने का प्रयास कर सकते हैं। आपको करना क्या है, बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से सोच समझ कर एक एक कदम आपको आगे बढ़ाना है। जो भी कोई कार्य करे वो बहुत सोच समझ कर करें, किसी प्रकार का कमिटमेंट दे तो सोच समझ कर दे, जो भी कोई काम करें कागजी कार्रवाई पे फोकस करें, जो भी कुछ करें प्रॉपर प्लानिंग के साथ। बिना प्लानिंग के कोई भी कार्य आपको नहीं करना है, अदरवाइज अगला व्यक्ति जो है आपके ऊपर ही अपनी सारी गलतियों को मढ़ देगा। इस बात का विशेष आपको आज ध्यान रखने की जरूरत है। ऑन पेपर हर चीज़ का हिसाब रखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 8 के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 18 फरवरी 2024 के लिए। और mulank 8 के लिए हमें कहा जा रहा है, ईगल का कार्ड है, कहा जा रहा है कि बहुत सारी संभावनाएं हैं आज आपके लिए, आपके करियर को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर, या कुछ अगर चीज़ें बिगड़ गई थी तो उनकी बेहतरी को लेकर भी बहुत सारी संभावनाएं बनती दिखाई दे रही हैं, बशर्ते कि आपकी विचारधारा, आपका जो दृष्टिकोण है वो भी हायर पर्सपेक्टिव में होना चाहिए। ब्रॉड माइंड रहें, हर चीज़ का अच्छा बुरा दोनों पहलू देखें, तुरंत जजमेंट आपको नहीं करना है किसी विषय पर। हो सकता है कि कोई परिस्थिति आपको इस वक्त आपके अगेंस्ट लग रही हो, बट वास्तविकता में वो आपके सपोर्ट के लिए हो। तो कुल मिला के अपनी विचारधाराओं पर फोकस करें, अपने दृष्टिकोण पर फोकस करें कि किसी भी सिचुएशन को आप किस रूप में देखते हैं। कहीं ना कहीं डिवाइन कह रहे हैं whatever is going to happen happen for good until and unless आप उस चीज़ को बहुत ब्रॉड तरीके से ना देखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 9 के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज यानी 18 फरवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। आज की तारीख का mulank भी है 9 और हम mulank 9 की बात कर रहे हैं और हमसे कहा जा रहा है मून का कार्ड है। देखिए नंबर 9 आज मंगल का अंक है और वो भी बहुत प्रभावशाली है। ऐसे में जितनी ज़्यादा हाई वाइब्रेशंस होती हैं उतना ज़्यादा ब्रह्मांड की ऊर्जाओं से कनेक्टेड होती हैं। तो mulank 9 के जो जातक हैं आज आपकी जो इंट्यूशन पावर है वो बहुत अच्छी रहने वाली है।
आपका जो कनेक्शन है अपनी हायर सोल के साथ, अपनी इनर सोल के साथ, परमात्मा के साथ, वो भी बहुत स्ट्रांग आज आपका बने रहने वाला है। ऐसे में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि जो भी कुछ आपको इंट्यूशंस आ रहे हैं आज आप उसे फॉलो करें। दूसरे की बातों में आज आपको नहीं आना है, आपको हर उस चीज़ को फॉलो करना है जो आपकी अंतरात्मा आपसे कहती है। अगर किसी व्यक्ति या किसी कार्य के लिए आपको ना हो रहा है, आगे बढ़ने से सोल आपकी मना कर रही है, तो बिल्कुल भी ऐसा कार्य ना करें। और अगर किसी कार्य के लिए भीतर से हाँ हो रहा है, just go ahead, don't ask anyone. आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ mulank तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप जितना प्रेम और सम्मान हमारे इस कार्यक्रम को देते हैं, हमारी पूरी टीम आपका धन्यवाद देती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।